पगद सिंग आ गया स्राबा किते रह गया सारी अजादी कल्ला गांदी ता नहीं ले गया गदरी बाब्यां दा किवें गदर पुलामा में चूठे इतहास उत्ते मोर किवें गामा में मशूर लोग गाएक बबु मान दे गाए एस गाने वी चुक्या गया एस वाल आज हर सुचेत पंजाबी दे दिलते चोट करदा है के जो सतकार जो अदर मान साठी कौम दे ही रे महान सूर में शेहित सरदार पग सिंग नू मिलिया ये सब समेध ये सरकारां दे सोचे समझे एजेंडे तहत होया। ओ चोंदे ही नहीं सी के गदरी बाबयां ते करतार सिंग सराबा नू कदी ओ सतकार मिल पावे जो सरदार पगसेंग नू मिल रहा है। इस दे पिच्चे कुछ बहुत वड़े कारण सन जीना नू आजा पाइस वीडियो विज जानांगे। इस दे नाल है ये शहीद सरदार करतार सिंग सराबा दे जीवन बारे जानांगे और वी बहुत कुछ। पर वीडियो शुरू करतो पहला जे तुसी इस चैनल ते नवे आए हो ये वीडियो तो अनू किसे सज्जन ने वटसाइब ते शेयर किता है। ता यूट्यूब ते आके सक्सेस दारा चैनल नो सिस्क्राइब करके बैल एकोन प्रेस करके औल ते क्लिक कर देओ। पंगानी दी जंग शिर्गुर गोमी सिंग जी दा पहला जुद या फिर सिक दिल्ली फते। नी करना चौंदा सी। मैं चौंदा सी के एस तरह लिखके तो अडेसम ने पेश किता जावे के 25 दे लसानी गुणावले महान किरदार नाल वफा हो सके। पर करतार सिंग स्राबा ते गदरी बाबियां ते कई किताबा पढ़न तो बाद में नो ए पता लगा के किरदार ता दूर इथे ता सिरकारी एजंडे दे तहत असली तथा नो ही बहुत ज़्यादा तोड मरोड के पेश कीता गया है। असल किरदार नो तो अडे समने लेओन विच सब तो मददगार रही एक किताब। जंग छट चुकी सी। हर दिन इताहा सी कट्रामा काट रही है सी। ते समा तुफानी कोड़े वांग चाल चल रहा सी। ते जे स्राबेदे जीवन ते चात मारी है ता एंज लगदा है कि जिवे सच बुच ओ इस समय रुपी तुफानी कोड़े नो काठी पाके शानना लिस सजा दिती जावे पर तेरा रिकॉर्ड वे के ऐसी मजबूर हां अमरीका तो लेके पार्दी जमीन तक ब्रतानवी हकूमत खिलाफ रची गई एहोजी केड़ी साजिशनी जीदे विच तेरा नाम नाम बोलता होए असल विच गदर लहर ओ लहर सी जीदे आगू गदरी तो ताकतवर हकूमत ब्रतानवी सिरकार्दियां जड़ा हलाके रख दितियां पाइस राबे दे अमरीका तो वापस पार्त दी तरती दे पैर पॉंड तो लेके फड़े जान तक मसा गिंड़ती दे देंट बनते हं अईने थोड़े दिना दिविच ओ जो कुछ कर गया वो स साइक्लो स्टाइल प्रिंटिंग मेशीना हुंदियां सी पहला ओं मशीन गेड के इवन कदी कदी ता हाथनल कार्बन कोपियां करके परचे चापदा फिर परचार करनली दिने पिंडा मिच वंड़ दा ते राती चोणियां विच जाके विचे विचे विच बंगाल जाके उत्तो दे करंती करियां अल सांठ गांट भी कराया उत्तर पार तो दिये होजी केड़ी चोणि नी जी ते विच रबा ना गया होवे अइना नीडर अइना दिलेर ते बेख़ॉफ कई वर ता पहला किसे फोजी नाल कोई संपर्खुन दा ते कई वर सिद्धा ही तूस दित एक दो मिलाकाता करके ही अपनी जिन्दगी दे फैंसले ले रही संप एक वार लुद्याना तो जिलंदर दे सफर दुरान रेल विच रबे नो एक सेख फोजी मिलिया गलबा तो पता लगगा के लहोर दी मिया मिर चाउनी दे असले खाने दा इन चार्ज है ते हत्यारां व सेवा विच हाजर होन गे एस तों पिच्छे चल दे होई जे गलकरी अमरीका दी ता गदरी बाब्यां दी प्लानिंग बड़ी तगड़ी सी ऐनी तगड़ी के तुस्सी सोच भी नी सकते एस प्लैन विच अंग्रेजान ये चोणियां थे हवाई हम लेता करना शामल सी 25 तोर ते लुकाणू 55 साल लग जान दे हन 25 दी फूर्ती वेक के स्कूल विच नाल दे विदार्ती इसनों उड़ना सप केंदी सन ते जोदो इस उड़ने सपनू सिखी दी पान लग गई ताउं तुफान्ना दा शास वार बन गया 25 पार्त दी तरा अमरीका विच वी उसे त जी नाल ही सरगर्म सी गदर लहर नू खडा करन विच आगों वलो शुरू किती गई गदर अखबार दा बड़ा वड़ा योगदान है ते एस अखबार नू 56 दा जिम्मा 25 दे सरते सी ओ पहला पंजाबी अखबार नू टाइप करदा ते उर्दू दी अखबार नू हतनल ल सी सुर्त नू नाल जोड के महसूस करिये किनी उर्जा होगी ओ सूर में विच गदर लहर दे बानी प्रदान बाबा सोन सिंग पखना केंदे हन के संसार जंग हजे लगी नहीं सी पार्टी ने मता पास किता के मैं पार्त जाके हलातां ता जाई जा लवां ते नाल ही कुझ ह हथ्यार भी लह जवां जो गदर दे वेले साड़े कामा उन गे हथ्यारां दी कल जोड़ों में स्राबे नल किती तो उसने सिर्फ दो दिना विच्छी बजार चों हथ्यार क्रीद के जहाज दे करमचारी नल साट काट करके एक कमरे विच रखवा दिते ते सिलिप ले आके म बंदरगाते कुछ समेली रुकया ता मैं की वेख दा हां के समने उस्राबा तुरिया आ रहा है मैं पुछे पुत्रा तु एथे के में केंदा मैं ता उद्वनी तुरपया जुदो जंग लगी पाट्टी नू कहता मैं जाके इंतजाम करदा हां तुसी सारे नू कठा करके पिच्छे पिच्छे आ जाये हो अइना हो नहार अइना निर्पहोते तेज तरार पर फेर वी इतहास दी तवारिक विच शेहित करतार सिंग स्राबा बरे बस एक टुटवा जाही जिकर मिलता है कुछ साल पहला हिंदोस्तान टाइम से अखबार ने एक सर्वे करवाया के तुसी अजादी दी जंग दा महान आई किनू मन दे हूँ थले चार-पंज ओप्शन दितते सन क्योंकि ए सर्वे अखबार दे पंजाब अटिशन ने करवाया सी ता करके सर्दार पग सिंग सबतो वद वोटा लेके पहले नमबरते रहे पर इते एक बहुत ज़्यादा हरानकार देन वाली गल सी के सरदार पगसेंग ता सब तो वद वोटा लेके पहले नमबरते रहे पर जिन्नों ओ अपना अधर्श मन देसन जीदी फोटो हर समय अपनी जेव बिच रख देसन ओना तो प्रेरना लें देसन उस महान सूर में सरदार करतार सिंग सरबानू ता एस योग भी नी मन्या गया कि उन्ना दे नाम ओप्शन्स विच रख्या जावे तुसी हिसाब लालो के जे पंजाब विच ये हाल है ता देश दे दूसरे सुब्यां विच ते बाकी दुनिया विच किने एक लोग सरदार करतार सिंग सरबानू जान दे होनगे कई वार एंज होनदा है कि किसे महान शक्षियत बारे इतास विच लिखे आई बहुत काट जानदा है ता फिर उन्ना शक्षितां दाता समय दे रेगिस्तान विच गुम हो जाना से बावक है पर पाई सरब्य दे केस विच इंज नहीं सी इतास विच गदरी बाबयानू पावे जिवे मर्जी अनपढ़ते गवार दिखाया गया होवे पर उन्ना चो बोध्यां दी खासियत ए सी के हुमेशा कुछ ना कुछ लिख दे रेंदे सन गदर लहर दे बानी प्रदान बाबा सोन सिंग पकड़ना ने अपनी संपूर्म जीवनता निचोड कटके अपनी स्वै जीवनी दे रूप विच एक किताब लिखी है मेरी राम कहानी अमरीका विच एक बड़े तगड़े सिक जीमिदार सन बापा जवाला सिंग जी जीना नू अलूँआ दा बाश्चा दा पटैटो किंग केहा जान्दा सी ओवी गदर लहर दे सरगर्म योदे संपूर्म लहर दे कुछ समय बाद उनना दे फारम तो उनना दी डेली डायरी मिली सी जीदे चो गदर लहर बारे तरीक दर तरीक सारा इतहास मिलदा सी जो के इतहास कराली किसे खजाने तो कट नहीं सी पर होया की मेरी राम कहाणी किताब नू स्यासी चाल बज्ये करके टैंग नाल जंता दक पोंचनी नी दिता गया तेवो डैरी हात लगी सी सिरकार दी कठ पुतली खब्बे पकी विद्वानना दे उनना अपने मतलब दिया गला काट गे उस दैरी दा गलाई कोट दिता एक होर उदा रंत्वा डेनाल संजा करा तप आई सराबे दा एक साती सी बाबा हर पजन सेंग जो लम्मा समा उनना दे नाल रहा ते उनना दे बारे सब कुछ जान दा सी ते उसनों लिखन दा विशोंक सी हमेशा कोज ना कोज लेखदा रहन दा सी बाबा हर पजन सेंग दी मौत 1970 विच होई यानि कि सरदार करतार सेंग सराबा दी शही दी दे पूरे 55 साल बाद हर पजन सिंग ने एना 55 सालां विच्च सरदार करतार सिंग स्राबा ते गदरी बबया ना जुड़ी हर एक छोटी छोटी गल हर एक डुगता कागस ते उतार दिता सी 1988 विच्च गुर्णानक देवी इन्वेस्टी दे एक परफेसर हर पजन सिंग नू मिले नौदा है ते दस्दा है कि उसरदार करतार सिंग स्राबा ते गदरी बबया ते रिसर्च करके एक किताब लिखन ते कम कर रहा है अजमेर सिंग उस्दा नाम परफेसर हरीश पुरी दस्देहन बाबा हर पजन सिंग ने अपने 55 सालां दी मेंत अपना लिखे पूरा साहित हरीश पूरी नो खुशी-खुशी सौंप दिता पर होया की जदो हरीश पूरीदी किताब छपके सब्दे सामने आई ता एकवी लेन एकवी तथ हर पजन सिंग दिया लिखता चो नहीं लेया गया ओ सारा कीमती इतहास पंग दे पाड़े ब्रबाद कर दिता गया लिखे ओ ही गया जो सरकार चोंदी सी ते सरकार एही चोंदी सी के सरदार पग सिंग दा नाम अग्ये ले आंदा जावे ना के सरदार करतार सिंग सराबे दा ते गदरी बाबे आंदा पर आखर एस सारे अजन्डे दे पिच्छे कारण की सी, क्यों हकूमत इना जोर दे के सरदार पगत सिंग नो अग्ये ते सरदार करतार सिंग सरापन पिच्छे तकना चोंदी सी एस वड़े स्वाल दा जवाब सानु सरदार अजमेर सिंग को लो समझन नो मिलदा है ओ दस दे हन के 1970 दे दहा के तक पगत सिंग दा कोई बाला नाम नहीं सी खास करके पंजाब तो बार सरकाज सिर्फ गांदी नो ही परमोट कर दी सी पगत सिंग नो ता ओदो तक बगावत दा परदीक मन्या जन्दा सी हकूमत दे बागी उस तो प्रेर ना लेंदे सन ओ दस दे हन के एथो तक के जदो नकसली लेहर दुरान साड़े कमरियां चे छपपे मारे गए तलाशियां नहीं गियां ता जे किसे कोल पगत सिंग दी फोटो भी मिल जन्दी सी तो ओ वी एक नुकता एक शक्ता कारण मन्या जन्दा सी के एदे कोल पग सिंग दी फोटो मिली है नकसली लेहर तो बाद जवाला मुखी मांग उठेया सिक संगर्ष एक तो बाद एक वड़ियां बगावता हलाद सरकार दे हत्चो निकल दे जा रहे सं ओनानू समझ आ चुक्के असी के तशद्दट आके असी सेक इनकलाब नू दबा नी सकदे स्तारमी सदी दे हाकमा ने जो गलती किती असी भी ओही कर रहे है सो क्योंना इना नू रोकन दी था इना दी सोच दे इना दे दमाग दे कबू पाके इना दे जजबे नू अपने फैदेली पुक्त आया जावे एते एक गल सरकारी निती कड़ां दे समझ विच आ चुकी सी के एस सेक अपने शहीद्दां दे अपने इतहास दे प्रती बड़े इमानदर हन बड़ी पक्की शर्दा रख दे हन ते एसी गल नू अपने फैदेली वर्त दे हन एक सोची समझी साजिश दे तहत पंजाब दे शहीद्दां दा सरकारी करन करना शुरू कर दिता गया ते एस नशाने ले सब तो पहला चुनिया गया सरदार पगसंग जी नू राष्टर्बती जयानी जेहाल संग ने पंजाब मता दि उपादी दे के यह स्टाल दी शुरूद किती तद ओस मोके दे मशूर इनकलाब भी कवी संत्राम उदासी ने बनीना पंजाब मता गीत लेके बीबी मता दि कोर नू ए उपादी ना लेंली तरला पाया सी के जे तू पंजाब माता बन गई फिर तू साथी भाग्यां दी शेहिदा दी मानी बन पाएंगे पर सियासत तो कोहां दूर बैठी होस मानू एक किते समझोना सी के ते इनने काले दिल दे लोग राज कर दे हन जो शेहिदा दे नाम नू भी अपने मतलब ली वरतन तो गुरेज नी कर दे पर सवाल ता उत्य दा उत्य ही रह गया के सरदार पागित सिंग ते सरदार करतार सिंग सराबबा दे वेच्चे सरदार अजमेर सिंग एक गल बड़े विस्तार नाल समझों दे हन के सारी खेड विचारता रावा दी है ते जेडे शहीद सरकारी जंडे दे चोक्टे विच फिट नहीं बैड़ दे उनना शहीद दे प्रचार करना ता दूर सरकार सगों ना दे ता आसनू दबोंदिया कोश्या कर दी है पहला गल कर ये पगत सिंग दी का पगत सिंग दो तरहां दे विचारां दा प्रतीक सी एक भगावद दा ते दूसरा राश्ट्रवाद दा राश्ट्रवाद ते देश बगती दोमें अड़ड पावहन राष्ट्रवाद दा मतलब हुन्दा है के देश दे लोग अपने अपने सुबयां दे इतानु छड़के उत्रे उठके देश दे बारेविच सोचन पार्त दे बारेविच सोचन ते पगत सिंग दिया लिखता चो एगल साफ भी हो जन्दी है के ओ पके राष्ट्रवाद दी सन उनना जोर दे के गल कई है के देश दे लोग एक जुट होके देश दे बारेविच सोचन ओ सारे देश दे इक को पाशा चोंदे सन पगत सिंग अपने समय दे सब्तों महान निती कड़ते स्कोलरां विचो एक सन उदों तक हर सुब अजादी दे लई वक वक लड़ रहा सी ते एस तरह डेड़ सो साल लड़नतों बाद भी अजादी निसीब नहीं होई सी सो इस समय दी मंग सी के राष्टरवादी होके सोचया जावे ते आपसी ताल मेल विदोंली समद इक को पाशा होना वी जुरूरी सी पर पग सेंग दे सुप्रियां दे राष्टरवाद अज दे हिंदूतवी राष्टरवाद जिना कटर नहीं सी जिते तार्मिक कटरता दे थले दब के सुप्रियां दे अपना विर्षा मिद्या ही जावे सरकार चोंदी सी के पंजाब दे यूत विच खाड को लेरवल वाद दे जज़बेदा नका मोड के एस दे राष्टरवाद दे रंग चड़ा के अपने मतलब ली वरते आ जावे सरदार पगसेंग नू एससे लिए चुने आ गया क्योंकि ओना दे राष्टरवाद दी विचारता राणू कटर राष्टरवादी दखा के यानि के थोड़ा जाही तोड में रोड के असानी नल अपने पक्विच पुगताया जा सकदा सी पर गदरी बाब्यां दे केस विचे इनना सोखा नहीं सी इनना सूर में दे विचारते नितियां एस सब सिक तर मंदे प्रेरना स्तोरतां दी छावी चोंदे सन अनना दिया लिखता विच वार वार शिर्गुर गोबिन सिंग जी बाबा दीप सिंग जी ते पाईतारु सिंग जी वरगे जुजारुआं दा जिकर ओंदा सी बिल्कुल ओही सिरोत ओही अधर्षते ओही विचारता रहा जितो खाड़कु लेर दे योदे जुजारु सिंग प्रेरना लेके सेख संग अरश्विच जूज रही सन ते जे सरकार गदरी बाबे ते करतार सिंग स्राबा दे विचारानों प्रमोट करना शुरू कर देंदी ता एता फिर उनना दी वरोधी देर दा परचार हो जांदा जेस नाल खाड़कु लेर होर जादा मजबूत हों दी जांदी एसे लेही जिनना जोर सरकार दे कटपुतली विद्वाना दा पग सिंग दे बिनोटी विचारता रहनों प्रमोट करनते लाग रहा सी उसे शिदत नाल ही ओब गदरी बाबे ते सरदार करतार सिंग स्राबा दे ता आसनों विगाड रहे सम लाला हर्द्याल जो सिर्फ छे में नहीं लहर दा हिस्सा रहा संगटन वलो सोंपें के कारजा नों निप्टॉन विच कीती ओधी टेल दे वड़े काटे संगर्श दे अंत तक पुगतने वए पर इत हासकारा ने जान बुच के उसनों लहर दे सब तो मोरी नाइक दे रूप विच पेश कीता सरकारी स्पॉंसर्ड विद्वाना ने अपनिया किताबा मिच रज के लाला हर्द्याल दियां सिफ्तां दे पुल बनने हम ते इंजव खोंदी कोशिश कीती है कि ओदे तो भीना गदर पार्टी बस अनपड़ पंजाबियां दे एक टोला ही सी उनज़ता एस सारी गल बड़ी ही गुंजलदार है किताब विच कई पेज जाते इसनों विस्तार नल समझाये गया है तेन दिना तक वार वार पता नी किन्नी वार लिखन तो बाद शायद मैं इस कुंसेप्ट नो इन्नाग सोखा कर दिता होगा के कटो कट मोटी मोटी गल तो आड़ी समझ विच आ जावे सो एस सीरिज दे अगले विडियो जविच अपा सरदार करतार सिंग स्राबा ते गदरी बाबेंदा पूरा इताहास जानांगे शुरू तो अंत तक सो जे तुसी मिस नहीं करना चोंदे ता चैनल लों सस्क्राइब करके बैल एकोन प्रेस करके औल ते क्लिक कर देो ते जे तुसी एक किताब विस्तार नाल पढ़ना चोंदे हो ता इंस्टाग्राम ते एक पेज है ओनलाइन किताब कर तुसी कर बैठे इस किताब दे फिजिकल कॉपी मंगवा सकते हो डिटेल्स डिस्क्रिप्शन विच मेल जानगिया एक होर गल एक कोई स्पॉंसर्ट वी अग्गे पहुंचना चाहें जेत्वा नुजापता है कि विडियो वदिया सी ता इसनों लाइक करके अग्गे वद तो वद शेर जुरूर करें ते जान तो पहला कमेंट बॉक्स विच वाई गुर्जी लेक्या अपनी हाजरी जुरूर लवा देयो वाई गुर्जी का खा